अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert। भाई मैं जिस कंपनी में आया था उस कंपनी से NOC ले लिया हूं, पर मैं अभी दूसरी कंपनी में चेंज नहीं लेना चाहता हूं। क्या उस NOC का एक्सपायरी डेट होता है या नहीं? प्लीज़ रिप्लाई, मैं रिप्लाई का इंतज़ार कर रहा हूं। दोस्तों ये सवाल मुझे कुछ यूनिक लगा, इसीलिए इसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो बना रहा हूं। इस तरह का प्रॉब्लम कभी न कभी आप लोगों के साथ में भी आ सकता है, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। मेरे ख्याल से आप लोगों ने सवाल समझ लिया होगा। तो इसका जवाब यह है कि NOC का एक्सपायरी डेट नहीं होता है, लेकिन अगर इस NOC में यह चीज़ मेंशन कर दिया जाए कि ये NOC इशू होने के बाद दो महीना या तीन महीना के लिए सिर्फ वैलिड है, तो इस सूरत में एक्सपायर हो जाएगा। लेकिन आमतौर पर इस तरह का NOC नहीं बनता है जिसमें ये डेट लिखा हो, इस तरह मेंशन किया हुआ हो कि ये NOC सिर्फ दो महीना या तीन महीना के लिए वैलिड है। इस तरह का NOC नहीं बनता है या ये कि बहुत ही कम बनता है। अब रही ये बात कि आप दूसरी कंपनी में जाना चाहते थे लेकिन आपका अचानक जो है प्लान कैंसिल हो गया, आप दूसरी कंपनी में नहीं जाना चाहते हैं बल्कि उसी पुरानी कंपनी में रहना चाहते हैं, तो यहाँ पर दो तीन कंडीशन है, मैं आप लोगों के सामने में एक एक करके इसको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। आपने पुरानी कंपनी से NOC लिया था, लेकिन NOC लेने के बाद में आपका प्लान कैंसिल हो गया और अभी तक आपने अप्लाई भी नहीं किया है चेंज के लिए, तो इस सूरत में आप अपनी पुरानी कंपनी के मुदीर से बात कीजिए। तो उनसे बात कीजिए कि मुझे चेंज नहीं लेना है बल्कि मुझे आपकी कंपनी के अंदर ही में काम करना है। तो इस सूरत में कोई दिक्कत की बात नहीं है, अगर आपका मुदीर एग्री हो जाता है तो आपको मज़ीद कुछ करने की ज़रूरत नहीं होगी। दूसरा कंडीशन ये है कि आपने चेंज करने के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर दिया था, अप्लाई करने के बाद में आपका प्लान बनता है कि हमको नई कंपनी में नहीं जाना है बल्कि पुरानी कंपनी के अंदर रहना है, तो इस एप्लीकेशन को जो कि सिस्टम में पड़ा हुआ है तो आप इसको कैंसिल करवा सकते हैं लेबर मिनिस्ट्री से, या ये कि इसको आप ऐसे ही छोड़ दें, इस पर एक्शन मत लें, ये एक्सपायर होने के बाद में कैंसिल हो सकता है। अगर आगे चल करके कोई दिक्कत होगी तो आप लेबर मिनिस्ट्री से कांटेक्ट करके इसको कैंसिल करवा सकते हैं सिस्टम से। यहाँ पर तीसरा कंडीशन ये है कि आपने अपनी कंपनी से चेंज करने के लिए NOC लिया था, तो यहाँ पर दो बात हो सकती है। पहली बात तो यह है कि आपको जो NOC मिला हुआ है इस NOC में नई कंपनी का नाम लिखा हुआ है, और दूसरी बात यह हो सकती है कि उस नई कंपनी का नाम न लिखा हो, यानी कि वो NOC ब्लैंक हो। अगर NOC ब्लैंक है, उसमें नई कंपनी का नाम नहीं लिखा हुआ है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप उस NOC को किसी तीसरी चौथी कंपनी में जाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके NOC में नई कंपनी का नाम लिखा हुआ है तो इस सूरत में ये NOC काम नहीं करेगा। इसको अगर आप वाइट लगा करके इसको रिमूव करके दूसरी कंपनी का नाम अगर लिखने की कोशिश करते हैं तो ये डुप्लीकेट काम होगा, इसीलिए आपको फिर से नया NOC लेना होगा। मेरा सजेशन यह है कि आप कंपनी से NOC लेते हैं तो जो है नया कंपनी जिसमें आप जा रहे हैं तो NOC में आप नया कंपनी का नाम मत लिखवाएं, उसको ब्लैंक रहने दें। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि अभी कतर में चेंज करने के लिए, Sponsorship को चेंज करने के लिए आपको NOC की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको कंपनी चेंज देने के लिए रेडी है तो आप कंपनी को रिज़ाइन लेटर दे दीजिए, रिज़ाइन लेटर का दूसरा कॉपी अपने पास में रखिए और उस कॉपी के साथ में आप चेंज करने के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
अगर आपने किसी कंपनी के अंदर में दो साल से कम काम किया है तो इस सूरत में अगर चेंज लेना चाहते हैं तो अप्लाई करने से पहले आपको एक महीना पहले रिज़ाइन देना होगा। अगर आपने किसी कंपनी के अंदर में दो साल से ज़्यादा काम किया है और उस कंपनी को चेंज करके दूसरी में जाना चाहते हैं तो अप्लाई करने से पहले आपको दो महीना पहले आपको रिज़ाइन लेटर देना होगा। मुझे सुनने में ऐसा भी आया है कि बहुत सारे लोग एक या दो महीना जो है पीछे का डेट डाल करके उसके बाद चेंज के लिए अप्लाई करते हैं, लेकिन ये लीगल नहीं है, ये सरासर गलत है। आप भी ऐसा मत करें, बल्कि रूल को फॉलो करें। रूल को फॉलो करने से आपको कानूनी मदद मिलेगी। गलत जाने पर आपको कोई भी हेल्प नहीं मिलेगा, बल्कि आप प्रॉब्लम में पड़ सकते हैं। तो दोस्तों, यही थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ ज़रूर पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करके आगे ज़रूर शेयर करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।